Hello, good evening to all. कैसे हो आप लोग? A very good evening to all. So welcome to this wonderful session of IPRC exam strategy, और you can say how, uh, a complete discussion on how to crack IPRC exam. और हम, uh, कॉमन ये सेशन रखने वाले हैं। Uh, एक बार जो है वो मेरे को आप क्लियर करके बता दो कि, uh, is voice is clear, screen और वॉइस आप सभी को क्लियर दिख रहा है, एक बार बता दो आप सभी लोग। हाँ, good evening Harish, good evening Naidu, good evening Ashwin, good evening Serious Hunt, hello Shubham. चलो तो एक चीज़ तो क्लियर हो गया, ठीक है। हाँ, तो एग्ज़ाम डेट का मैंने अलग से ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, एक्सपेक्टेड क्या डेट होनी चाहिए वो मैंने बताया हुआ है, तो आपने नहीं देखा तो चैनल के प्लेलिस्ट में या, अ, लेटेस्ट जो वीडियोस हैं उसमें जाके आप देख सकते हो, ठीक है। तो आज का जो एजेंडा है हम मोस्ट प्रॉब्ली उस पर अच्छे से डिस्कशन करेंगे, ठीक है। सर मैथ और फिजिक्स का कोई सॉल्यूशन दे। मैथ और फिजिक्स का देखो, जो भी चीज़ें हैं ISRO Technical Assistant पोस्ट के लिए दो ब्रांच का हम डिस्कस करने वाले हैं, बाकी कॉमन स्ट्रेटजी सभी के लिए होगा तो आप वीडियो देख सकते हो। जो पार्ट जो ब्रांच स्पेसिफिक मैं बताऊंगा, जैसे Mechanical का और Electronics का, इन दो ब्रांच का मैं थोड़ा सा डिटेल सिलेबस, अ, डिस्कस करूंगा, तो बाकी जो ब्रांच के होंगे you can skip that, बाकी चीज़ें जो है वो ठीक है। हम्म, तो, अ, Electronics और Mechanical दोनों का मैं डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है। चलो सभी को गुड इवनिंग। सो स्टार्ट करें, एक बार वीडियो जो है वो आप लोग शेयर कर देना, ठीक है। एक बार वीडियो जो है वो शेयर और लाइक कर देना, फिर सेशन को फटाफट स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सब रेडी हो क्या? आप सभी जो है वो रेडी हो इस सेशन के लिए? चलो मैं स्क्रीन जो है वो आपके सामने, क्या स्क्रीन विजिबल है एक बार बता दो, क्लियर दिख रहा है ना? हाँ, क्वालिटी बढ़ा लेना आप लोग, ठीक है।
ओके, तो आज क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं वो आपके सामने सबसे पहले मैं बताऊंगा, ठीक है ना। हम्म, एग्ज़ाम डेट जो है वो मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है। I have already made a video for exam date, so you can go and watch that. Okay, आप लोग जाके वो वीडियो देख सकते हो। मैं हर बार एक ही चीज़ नहीं बताऊंगा और मोस्ट एक्सपेक्टेड जो है वो आप अगस्त तक जो है वो एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो अभी सारा अपना प्लान जो है वो उस हिसाब से करना, थोड़ा पहले भी हो सकता है, जुलाई में भी हो सकता है, इस चीज़ का ध्यान देना, ठीक है। चलो सो स्टार्ट करें। हम्म, एक बार मैं वीडियो को शेयर कर देता हूँ, ठीक है। चलो हम्म, तो टेक्निकल असिस्टेंट का कंप्लीट गाइड जो है आपको मैं बताने वाला हूँ, Mechanical और ELECTRONICS, ELECTRONICS कम्युनिकेशन, ठीक है। ये सभी सेंटर के लिए कॉमन होगा, अ, ज़रूरी नहीं है कि आपका जो है वो, अ, IPRC का एग्ज़ाम अभी है, फॉर्म इसका निकला हुआ है, लेकिन आगे आने वाले सभी वैकेंसी के लिए यूज़फुल रहेगा। बाकी अभी के लिए आप IPRC के हिसाब से ये वीडियो देख सकते हो, और भी एग्ज़ाम आगे जो हैं वो उसके लिए भी आपके लिए यूज़फुल रहेगा, ठीक है। तो सबसे पहले कंटेंट में हम सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में एक बार रिव्यू करेंगे, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में रिव्यू करेंगे। बाकी जो क्वेश्चन, किसी का भी कोई भी क्वेश्चन होगा वो वीडियो के एंड में मैं एक बार आपको पूछने का मौका दूंगा। अभी मैं कमेंट सेक्शन नहीं देख रहा हूँ, ठीक है। अभी मैं एक चीज़, अभी जितना भी चीज़ इस वीडियो में मैं लेके आया हूँ वो पहले डिस्कस करूँगा, एंड जितने भी लोगों का इसके अलावा the question, uh, they want to ask, any question they want to ask other than this topic, they can ask at the end of this video. वो वीडियो के एंड में जरूर पूछें, ठीक है। सो, सभी से ये चीज़ रहेगा, सारा सभी को क्वेश्चन पूछने का मौका मिलेगा। You can ask any type of question related to IPRC और ISRO Technical Assistant. सबसे पहले सिलेक्शन प्रोसीजर, फिर एग्जाम पैटर्न, फिर कंप्लीट प्रोसेस, रिक्रूटमेंट प्रोसेस का एक चार्ट देखेंगे कि शुरुआत से लेके, ठीक है। ये जो नए स्टूडेंट है उनके लिए, अ, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। उसके बाद डिटेल सिलेबस Mechanical और ELECTRONICS का, Previous Year Paper आप अगर नहीं, अ, मिल रहा है आपको तो कहाँ से डाउनलोड करना है, प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी क्या होगी, और फिर प्रीवियस ईयर एनालिसिस भी मैं डिस्कस करने वाला हूँ सिर्फ Mechanical का, वो लास्ट में करूँगा, ठीक है। बाकी सभी के लिए एक कॉमन स्ट्रेटेजी बताऊंगा, बाकी जो ब्रांच के स्टूडेंट है वो भी देख पाएंगे।
और फिर लाइव क्लासेस क्या-क्या हैं, कोर्सेज कौन से हैं, टेस्ट सीरीज, ये चीज़ें कहाँ से मिलेंगी, वो सारा चीज़ हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। बाकी अभी रिसेंट जितने भी URSC के एग्ज़ाम, VSSC का हो गया, SDSC का, इन सभी के जो है वो सिलेक्टेड स्टूडेंट है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं, आपके सामने सिलेक्शन प्रोसीजर है, ठीक है। तो सिलेक्शन प्रोसीजर में आपको पता है कि रिटन एग्ज़ाम का 100% वेटेज होता है, ठीक है। रिटन एग्ज़ाम का 100% वेटेज होता है और स्किल टेस्ट आपका क्वालिफाइंग होता है। 60% क्वालिफाइंग, अ, मार्क्स रहता है स्किल टेस्ट का। IPRC में इस बार उन्होंने 50% कर दिया है, तो आपके लिए गुड न्यूज़ है। बहुत सारे बच्चों को स्किल टेस्ट में इशू होता है, तो यहाँ पे IPRC के केस में जो है वो 50% आपको क्वालिफाइंग मार्क्स लाने हैं। जो सिलेक्शन होगा नो गो होगा, यानी कि नो गो का मतलब क्या होता है कि अगर मान लो आपने रिटन एग्जाम में अच्छा स्कोर किया है, स्किल टेस्ट में आप पास नहीं हुए तो आप बाहर हो जाओगे, ठीक है। तो जो रिटन एग्जाम में स्कोर करेंगे अच्छा, ठीक है, स्किल टेस्ट के लिए सेलेक्ट होंगे और स्किल टेस्ट पास करेंगे, फिर मेरिट जो है फाइनल रिटर्न बेस पे बनेगी। ये कॉमन सभी के लिए है, जो नए स्टूडेंट हैं, जो पहले से एग्ज़ाम दे रहे हैं उनके लिए तो कोई नया चीज़ नहीं है, बट ये सभी सेंटर के लिए ये ही प्रोसीजर होता है रिटन और skill test for the technical assistant. फिर उसके बाद आते हैं एग्ज़ाम पैटर्न। तो सभी सेंटर का मैं आपको पहले से बता दे रहा हूँ, अभी IPRC का एग्ज़ाम निकला है, इनका भी चेंज हुआ है, 80 क्वेश्चन हो गया और ऑनलाइन CBT एग्ज़ाम होगा। एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना, एक क्वेश्चन एक नंबर का और नेगेटिव मार्किंग 1/3 होगा, यानी कि माइनस पॉइंट थ्री थ्री, ठीक है। बाकी VSSC का वही पैटर्न है आपका, 80 क्वेश्चन 4 मार्क्स 320 हो जाएगा टोटल। SDSC का भी चेंज हुआ था, बट हाँ यहाँ पे ये चीज़ एक आप इसको 3 कर लेना, ठीक है, ये टाइपिंग एरर हो गया है। बाकी ये टोटल मार्क्स जो है वो 240 SDSC का, और ये भी ऑनलाइन हुआ था आपका, VSSC भी ऑनलाइन, IPRC का भी ऑनलाइन हो आ, मतलब आ, अब होगा, ठीक है। HSFC URSC का 60 क्वेश्चन 3 मार्क्स 180 हो गया, और LPSC का 75 इंटू फोर थ्री हंड्रेड मार्क्स। सैक अहमदाबाद का आपका लास्ट टाइम जो भी रिक्रूटमेंट हुआ था उसमें 80 क्वेश्चन आया था 3 मार्क्स का, तो 240 SDSC जैसा ही हो जाएगा, ठीक है। चलो तो हर एक चीज़ को डिस्कस करेंगे, आपको मैंने ऊपर बता दिया सीक्वेंस में हमने कंटेंट आज के वीडियो का हम सीक्वेंस में डिस्कस करने वाले हैं, तो एक एक करके डिस्कस करेंगे, तो इसलिए पेशेंस रखो। जो बीच में वीडियो ज्वाइन करेंगे वो स्टार्टिंग से वीडियो देखने की कोशिश करना, ठीक है ना, यानी कि यहाँ छूट जाता है तो आप आ, सेशन के एंड में देखना, ठीक है। तो सिलेक्शन प्रोसीजर और एग्जाम पैटर्न तो आपका क्लियर हो गया। अभी के लिए जो आपका क्या है वो IPRC का है, 80 क्वेश्चन 1 मार्क्स, ओके, 80 क्वेश्चन 1 पॉजिटिव मार्क्स और नेगेटिव मार्क्स जो है वो 0.33 होगा, ठीक है। सो, अभी जो है वो एक बार रिक्रूटमेंट प्रोसेस के अगर बारे में बात करें, आप सभी को विजिबल है ये स्क्रीन, एक बार बता देना।
ठीक है, सभी को विजिबल है। चलो, तो मतलब कि टेक्स्ट साइज जो है आपको विजिबल है ये बस बता देना, ठीक है, नहीं तो मैं थोड़ा सा जूम कर दूंगा। ये चीज़ मैंने पूछा कि यहाँ पे जो भी कंप्लीट रिक्रूटमेंट प्रोसेस का है, ये जो भी मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है अभी आपको एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है ना, विजिबल है, ठीक है। सबसे पहले ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई होता है आपका, ठीक है, और उसके बाद जो है वो स्क्रीनिंग जो है वो रिटन टेस्ट के लिए एडमिट कार्ड इशू होता है, और स्क्रीनिंग मतलब कि ये ना के बराबर ही होता है, समझ लो, ठीक है। अब किसी भी सेंटर पे मार्क्स के बेसिस पे नहीं बुलाया जाता जिन्होंने सक्सेसफुल फॉर्म भरा हुआ है, ध्यान रखना, जिनका फॉर्म सक्सेसफुली फिल किया हुआ है, सारा डिटेल सही है, तो उनका जो है वो एडमिट कार्ड रिसीव हो जाता है। अगर आपने, आप जो है वो एलिजिबल हो एग्जाम के लिए, सब फॉर्म सही से भर दिया तो एडमिट कार्ड आपका आ जाएगा, ठीक है। फिर रिटन टेस्ट होगा, इसका डेट आता है, रिटन टेस्ट होने के बाद उसका आंसर की आएगा, ठीक है। ऑफलाइन होगा तो ऑफलाइन में, ऑन ऑनलाइन होगा तो ऑनलाइन में होगा, उसका ऑब्जेक्शन करने का भी ऑप्शन रहेगा, चाहे वो ऑनलाइन का हो ऑफलाइन का हो। फिर फाइनल और रिवाइज आंसर की आएगा, देन उसके बाद रिजल्ट आता है रिटन टेस्ट का। फिर जो है वो रिटन टेस्ट का रिजल्ट साथ में स्किल टेस्ट का उसके बाद में शेड्यूल आता है, थोड़े दिन बाद, कभी-कभी एक दो दिन बाद आ जाता है, कभी-कभी टाइम भी लग जाता है। और उसके बाद जो है वो स्किल टेस्ट जो है आपका होता है कंडक्ट, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होता है। IPRC में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पूरी तरह नहीं करते हैं, आपका कास्ट सर्टिफिकेट होता है स्किल टेस्ट के केस में, ठीक है। और फिर जाके स्किल टेस्ट होने के बाद आपका फाइनल सिलेक्शन रिजल्ट आता है, ज्वाइनिंग लेटर। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस है जो स्टूडेंट को ISRO के टेक्निकल असिस्टेंट के रिक्रूटमेंट के बारे में आइडिया नहीं था, तो यहाँ से ये पूरा एक सीरीज ऑफ इवेंट मतलब कि प्रोसेस चार्ट आपके लिए बना दिया, थोड़ा सा आसान रहेगा कब क्या होता है। तो आप जो है वो, और सभी के बीच में टाइम रहता है, काफ़ी ज़्यादा टाइम गैप होगा, और रिटन टेस्ट और अभी ऑनलाइन फॉर्म के बीच में टाइम गैप जो है वो ऑलमोस्ट जो है मिनिमम चार से पाँच महीने होता है सभी एग्जाम के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ आपका यहाँ पे रहेगा। हाँ, आप सभी जो पूछोगे कि IPRC के लिए जो है वो जो बैच है, कोई अभी बैच है क्या नया, ठीक है। तो अभी Mechanical का जो है वो आपका विक्रम बैच स्टार्ट हुआ है, आ, हुआ नहीं है अभी, सात अप्रैल से होगा क्लासेस जो है वो। और Electronics का जो है वो रिकॉर्डेड बैच है, ठीक है, वो आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। इसके बारे में मैं लास्ट में बताऊंगा कैसे ज्वाइन करना है, अभी हम डिस्कस करेंगे सिलेबस के बारे में, ठीक है। लास्ट में किसी को भी डाउट होगा तो आप व्हाट्सएप पे मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, अगर किसी को भी कोई क्वेश्चन पूछना हो कि किस बैच के बारे में क्या चीज़ है, तो वो मैं लास्ट में बताऊंगा, और बाकी आप व्हाट्सएप पे मुझे पूछ सकते हो, कोई भी डिस्कशन करना है आपको, किसी भी डाउट वगैरह पूछना है तो, ठीक है। तो सबसे पहले हम Mechanical का सिलेबस डिस्कस करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम Mechanical का सिलेबस डिस्कस करने वाले हैं, फिर उसके बाद जो है वो Electronics पे बढ़ेंगे।
ठीक है, यहाँ तक किसी को कोई डाउट है क्या? अभी तक मैंने तीन चीज़ें बताया, एग्ज़ाम जो आपका सिलेक्शन प्रोसीजर हो गया, एग्ज़ाम पैटर्न हो गया, और उसके बाद जो है वो आपका कंप्लीट रिक्रूटमेंट प्रोसेस हो गया। हाँ, इसका जो पीडीएफ होगा ना वो मैं दो जगह अपलोड कर दूंगा। एक तो ऐप पे अपलोड हो जाएगा आपका सिलेबस, अभी मैं बता भी दूंगा कि आ, कैसे आपको डाउनलोड करना है, ठीक है। तो वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना, या टेलीग्राम चैनल पे भी मैं अपलोड कर दूंगा। दोनों जगह में से आप जहाँ पे भी हो वहाँ पे डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो इसकी पीडीएफ जो है इस सेशन के बाद अपलोड हो जाएगी, ठीक है। अभी आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है ये वीडियो देखना, क्योंकि मैंने सिलेबस में बहुत सारे अपडेट किए हुए हैं और ऑनलाइन एग्जाम आया तो कई ऐसे टॉपिक पूछे गए हैं जो पहले नहीं पूछे जाते थे। तो इस चीज़ ये वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करते चलूँगा कि कहाँ पे क्या-क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है और कौन से नए टॉपिक पे पूछे गए हैं क्वेश्चन और क्या मैंने नया टॉपिक ऐड किया है। तो ये सारी चीज़ें भी इस साथ-साथ में डिस्कस करते हुए चलेंगे, ठीक है। चलो चलो ठीक है। आ, टेलीग्राम का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। ये सेशन जब ओवर हो जाएगा तो यहाँ पे लाइव चैट में अभी जो है वो आ, लिंक कॉपी करना पड़ेगा, टाइम लगेगा, तो मैं लाइव सेशन के बाद जो है वो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में पिन कर दूंगा, ठीक है। चलो, तो सबसे पहले मैकेनिक्स की बात करें। अगर मैकेनिक्स की बात करें, इससे पहले मैं सिलेबस डिस्कस करने से पहले मैं आपको Mechanical का जो है वो Previous ईयर का एनालिसिस दिखा देता हूँ, वो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। पहले IPRC का डिस्कस करेंगे और फिर उसके बाद जो ऑनलाइन टीसीएस ने एग्जाम कराया हुआ है उसका डिस्कस करेंगे। ये छः पेपर है, बाकी और भी जो पेपर हैं उनके भी एनालिसिस किए हुए हैं, बट अभी के लिए IPRC और ऑनलाइन एग्जाम का आपके लिए इम्पोर्टेंट है ज़्यादा, ठीक है। तो IPRC के हिसाब से देखोगे जो सबसे ज़्यादा वेटेज वाले सब्जेक्ट हैं, एक तो आपका प्रोडक्शन हो गया, ठीक है। इंडस्ट्रियल में ए, आ, पहले ज़्यादा क्वेश्चन आए थे, लास्ट ईयर नहीं आया है, ठीक है, सिर्फ दो ही क्वेश्चन आए हैं। उसके अलावा मटेरियल साइंस का भी अच्छा खासा वेटेज रहा है। बात करें एफएम और इंजीनियरिंग मैकेनिक्स और सोम, ठीक है, 2022 में इनका भी अच्छा खासा वेटेज रहा है। प्रोडक्शन के कंपैरिजन में प्रोडक्शन आपका चैप्टर काफ़ी बड़ा है और जिसमें से पाँच सत्रह में से पाँच क्वेश्चन कैड कैम के आए थे, ठीक है। उसके बाद जो है वो जो थर्मल एप्लीकेशन है उनका जो है वो बहुत कम वेटेज है, जैसे कि एचएमटी में देख सकते हो थ्रू आउट द 2016 से लेके अभी तक एचएमटी में जो है वो अर्लियर 2016 में तीन क्वेश्चन एक क्वेश्चन आया, 2018 और 22 में बिल्कुल ही नहीं आया, ठीक है। यहाँ प्रोडक्शन इंडस्ट्रियल का काफ़ी वेटेज था 2018 में, ठीक है, इसका कट ऑफ इस वजह से कम गया था। इस बार आ, थोड़ा सा प्रोडक्शन में ज़्यादा था, बट ओवरऑल आपका इक्वल था, मतलब कि सभी से अच्छे खासे क्वेश्चन आए थे, ठीक है। आईसी इंजन से चार क्वेश्चन, पावर प्लांट से दो क्वेश्चन, आरएसी से एक क्वेश्चन, इंजीनियरिंग ड्राइंग से एक भी नहीं आया है। मिसलेनियस में किसी, अब जैसे बेसिक साइंस या इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स से भी थोड़े थोड़े कभी कभी एक दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो वो चीज़ भी आ, इसमें मिसलेनियस में मैंने डाला हुआ है, ठीक है। और थर्मो की बात करें तो थर्मो में आप थ्रू आउट द देख सकते हो कि स्टार्टिंग में 2016 में 12 क्वेश्चन, ठीक है। 2016 में दो पेपर हुए थे, एक अगस्त में एक दिसंबर में, तीन क्वेश्चन, यहाँ पे 12 क्वेश्चन। अप्रैल में जो 2018 का एग्जाम हुआ था छः क्वेश्चन, ठीक है। सोम का ऑलमोस्ट जो है वो बराबर वेटेज रहा है, सात से आठ क्वेश्चन रहा है, ठीक है, छः क्वेश्चन, आठ क्वेश्चन, पाँच क्वेश्चन, ठीक है। मैकेनिक्स में बस 2018 में नहीं आया, बाकी सभी एग्जाम में आए हैं, ठीक है। ऑनलाइन एग्जाम के लिए मैकेनिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अभी मैं नीचे वाला भी बताऊंगा अभी टीसीएस का, ठीक है। चलो, तो ये IPRC का आपको क्लियर हो गया है। एफएम में देख सकते हो, एफएम में नौ क्वेश्चन, पंद्रह क्वेश्चन, ग्यारह क्वेश्चन और फिर नौ क्वेश्चन। तो एफएम हो गया, प्रोडक्शन हो गया, इंडस्ट्रियल हो गया, मतलब कि थर्मल, अप्लाइड थर्मल पे आप कम फोकस कर सकते हो, ठीक है। और एमडी के भी काफ़ी कम क्वेश्चन आए हुए हैं, 2018 में थोड़ा सा क्वेश्चन, कितने, चार क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ से जो है वो एक IPRC के बारे में बात करें तो ये आप स्क्रीनशॉट लेके भी रख सकते हो और ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। जो पहली बार तैयारी कर रहे हैं, शुरुआत कर रहे हैं, उनके लिए तो अभी मैटर नहीं करता है, ये चीज़ मैं बता दूं, ठीक है। लेकिन जो पहले से तैयारी कर रहे हैं, उनको रिवीजन करना है, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, तो उनके लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। और आप पहले कौन सा सब्जेक्ट करना चाहिए अगर सेल्फ प्रिपरेशन कर रहे हो, तो उसके लिए भी ये प्रीवियस ईयर का एनालिसिस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब एग्जाम IPRC का ऑनलाइन होने वाला है और ऑलमोस्ट अब सभी के सभी ऑनलाइन होंगे, तो ऑनलाइन में क्या पैटर्न चेंज आया है ये आपको ध्यान देना है। देखो URSC का 60 क्वेश्चन हुआ था, इसमें जो है वो आपका न्यूमेरिकल बहुत ही ना के बराबर आया था, ठीक है। यहाँ पे अराउंड दस, दस क्वेश्चन के आसपास जो है वो न्यूमेरिकल था, बाकी जो है वो 50 क्वेश्चन थ्योरेटिकल थे और सात क्वेश्चन मैथ और एप्टीट्यूड से था, ठीक है। उसमें 50 के अंदर ही है, ठीक है। तो सात क्वेश्चन मैथ और एप्टीट्यूड से था, बाकी के ये ब्रैकेट में जो लिखे हुए हैं, ये ब्रैकेट में जितने, जैसे टोटल चार क्वेश्चन है और दो न्यूमेरिकल है, तो इस तरह से मैंने इसको अलग से आपको एनालिसिस बताया हुआ कि न्यूमेरिकल कितने आए हुए हैं और ऑनलाइन में कितना इंपॉर्टेंस है, ठीक है। 80 क्वेश्चन के पैटर्न में न्यूमेरिकल भर भर के आया हुआ है। यहाँ पे मोर देन 35 से 40 के बीच में आप काउंट कर लेना, ठीक है, आप काउंट कर लेना, सभी में लगभग इसी के आसपास आए हुए हैं। जैसे कि थर्मो में देख सकते हो कि चार क्वेश्चन आया हुआ है, दो न्यूमेरिकल आया हुआ है। एसडीएससी में ग्यारह क्वेश्चन आए हुए हैं, नौ जो है आपके न्यूमेरिकल आए हैं। सोम की बात करें दस क्वेश्चन आया हुआ है, तीन न्यूमेरिकल, और एसडीएससी में सात क्वेश्चन, तीन न्यूमेरिकल। यहाँ पे URSC में सात क्वेश्चन, दो न्यूमेरिकल।
ईएम में देखो, ईएम ऑनलाइन के लिए कितना इंपॉर्टेंट है। एसडीएससी में थोड़े कम क्वेश्चन आए, लेकिन URSC में 10 क्वेश्चन और VSSC में 15 क्वेश्चन। इसीलिए इंजीनियरिंग मैकेनिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है आप सभी के लिए। आ, मतलब कि शुरुआत जो है वो इस सब्जेक्ट से कर सकते हो। अभी जो लाइव क्लास स्टार्ट हो रहे हैं विक्रम बैच में, वो आपका 7 तारीख से, आ, उसमें सबसे पहला सब्जेक्ट हम इंजीनियरिंग मैकेनिक्स ही स्टार्ट कर रहे हैं। और कुछ कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो आप पढ़ते नहीं हो और उससे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं, इनफैक्ट न्यूमेरिकल, ठीक है। तो यहाँ पे उसके बाद जो सब्जेक्ट है वो फ्लूइड मैकेनिक्स और हाइड्रोलिक्स हो गया। फ्लूइड मैकेनिक्स और हाइड्रोलिक्स 6 क्वेश्चन, 8 क्वेश्चन, 2 क्वेश्चन, ठीक है। वीडियो अटक रहा है, अच्छा फुल स्क्रीन नहीं आ रहा है, चलो चलो सॉरी, कमेंट मैं देख नहीं रहा था। आ, थोड़ा सा मैं जूम इन कर लेता हूँ, अभी शायद आपको पूरा दिख रहा होगा, ठीक है ना। अभी मैं जो है वो देखो, अभी इस जो है वो आप वीडियो पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लेना। अभी मैंने छोटा कर दिया, आई थिंक पूरा दिख रहा है, एक बार कंफर्म कर दो। अब जो है वो पूरा दिख रहा है, एक बार कंफर्म कर दो कमेंट में। चलो, जब भी मैं कोई चीज़ समझाने लगता हूँ, फ्लो में रहता हूँ तो फिर अच्छा चलो और छोटा कर देते हैं। ये मैंने आ, इस वाले पीडीएफ के हिसाब से आ, कर रखा था एडजस्ट, ठीक है ना। सभी के पेपर जो है वो मैं अभी बताऊंगा कहाँ से आपको डाउनलोड करना है, ठीक है ना, ठीक है ना। अभी ठीक, अभी ठीक दिख रहा है, ठीक है। तो इसका स्क्रीनशॉट आप बाद में ले लेना, अभी तो मैं जो चीज़ बता रहा हूँ उस पर फोकस करना, आप बाद में भी वीडियो पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैं ये बता रहा था कि कहाँ तक टोम, टोम में जो है वो आपके थोड़े से कम वेटेज हैं बाकी सब्जेक्ट के कंपैरिजन में, बट 4 क्वेश्चन, 6 क्वेश्चन ऑन एन एवरेज 5 क्वेश्चन इंपॉर्टेंस रखता है और उसमें भी न्यूमेरिकल आपके आए हुए हैं, ठीक है। मटेरियल साइंस में 5 6 5, मतलब कि मटेरियल साइंस के 3 से 4 टॉपिक हैं, उससे हमेशा क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। और प्रोडक्शन में यहाँ पे एस डी एस सी में थोड़े से अच्छे क्वेश्चन आए, 14 क्वेश्चन, 4 न्यूमेरिकल। प्रोडक्शन VSSC में थोड़ा कम आया, 8 क्वेश्चन। प्रोडक्शन के वेटेज के हिसाब से देखा जाए तो 8 क्वेश्चन कम है, ठीक है। और 4 न्यूमेरिकल आए हुए हैं। URSC में 5 क्वेश्चन आया हुआ है। इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट की बात करें, IM का मतलब इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट है। हेयर जो है आपके चार क्वेश्चन एक न्यूमेरिकल, तीन क्वेश्चन दो न्यूमेरिकल और यहाँ पे एक ही आया हुआ है। एमडी में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आया था, वीएसएससी में ग्यारह क्वेश्चन तीन न्यूमेरिकल और एसडीएससी में सात क्वेश्चन पाँच, ठीक है। बाकी देखोगे एचएमटी में भी ऑनलाइन में भी, मतलब कि HMT, IC engine, power plant में कभी कभी वेटेज आ जाता है, बाकी आरएससी पूरा खाली है। इंजीनियरिंग ड्राइंग में कभी कभी बेसिक क्वेश्चन आते हैं वो आपको पता रहता है। हाँ, मैथमेटिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, ठीक है। मैथमेटिक्स का इंपॉर्टेंस, मैथमेटिक्स में डिप्लोमा का मैथ आता है और फिर आपका जो डिप्लोमा के अलावा जो है वो आपके यहाँ पे हो गए एप्टीट्यूड यानी कि क्वांट, ठीक है, बेसिक एप्टीट्यूड भी आते हैं। तो आठ क्वेश्चन, चार क्वेश्चन, सात क्वेश्चन। बेसिक साइंस में कभी कुछ फिजिक्स के क्वेश्चन हो गए, जैसे कि आपके ऑप्टिक्स के क्वेश्चन आ जाते हैं, केमिस्ट्री में पीएच वैल्यू हो गया और कुछ केमिकल इक्वेशन से रिलेटेड कभी कभी ऐसे भी एक दो क्वेश्चन आ जाते हैं। तो ऐसे टॉपिक जो है नॉर्मली आपको आता है। नॉन टेक जब आप बेसिक साइंस पर पढ़ते हो, जनरल साइंस, वहाँ से आपको पता होते हैं, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं आता है, इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। बाकी यहाँ पे ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया है, ठीक है ना, प्रोडक्शन इंडस्ट्रियल का वेटेज अच्छा खासा है, एफएम का है और फिर ईएम और सोम का, ठीक है, थर्मोडायनेमिक्स का भी रहता है। तो अप्लाइड आपका थर्मल जो है आप स्किप तो नहीं कर सकते हो, क्योंकि ISRO का सिलेक्शन चाहिए अगर आपको, तो आपको कम से कम जो है वो अभी आपने देखा URSC में 90 परसेंट से ऊपर कट ऑफ गया है। और जो ऑनलाइन एग्ज़ाम हुए हैं जैसे कि वीएसएससी और एसडीएससी में, तो वीएसएससी में अराउंड आपका 80 परसेंट के आसपास, एसडीएससी में भी आपका जो कट ऑफ गया था वो अराउंड एटी परसेंट के आसपास। तो आपको बहुत ज़्यादा जो है वो आप सिलेबस स्किप नहीं कर सकते हो, ठीक है। चलो, तो ये प्रीवियस ईयर मैंने बता दिया। अब जो है यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं सिलेबस के बारे में। तो उसी हिसाब से सभी प्रीवियस ईयर अभी तक 24 से 25 Mechanical के पेपर हुए हैं। इसके बाद Electronics का मैं बताऊंगा, तो उन सभी के पेपर पूरा एनालाइज करके सिलेबस मैंने पहले से बनाया हुआ था, लेकिन अगर आपके पास पुराना सिलेबस है तो ये नए वाले सिलेबस का पीडीएफ डाउनलोड करना है, इसको प्रिंट निकलवाना है तो प्रिंट निकलवा लेना, ठीक है। टेलीग्राम पे और ऐप पे दोनों जगह जो है आपको इसके पीडीएफ मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो टॉपिक इम्पॉर्टेंट मैंने क्या अलग से ऐड किया हुआ है, वर्क पावर एनर्जी के काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो ये पहले सिलेबस में ऐड नहीं किया हुआ था तो इसको भी ऐड कर दिया है, ठीक है। और कुछ स्प्रिंग से रिलेटेड आपके क्वेश्चन कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी से आते हैं, ठीक है। उसके अलावा कोलिजन तो पहले से आपका सिलेबस में था ही, तो ये मैंने नया टॉपिक ऐड किया है, ठीक है। आपको पूरा स्क्रीन पे विजिबल है, हाँ चलो ठीक है विजिबल है। और एक और टॉपिक मैंने ऐड किया हुआ है जो आप मैकेनिक्स में नॉर्मली स्किप कर देते हो, जो कि अप्लाइड मैकेनिक्स में रहता नहीं है डिप्लोमा लेवल पे, आ, लेकिन आपका बेसिक जो है वो नाइन्थ में होता है या इलेवेंथ में रहता है, ठीक है। तो ग्रेविटेशन चैप्टर से भी सैटेलाइट से रिलेटेड, ग्रेविटेशन से रिलेटेड ऐसे क्वेश्चन कभी-कभी एक दो, दो क्वेश्चन आ जाते हैं, तो ग्रेविटेशन भी मैंने इसमें इंक्लूड कर दिया है, ठीक है। तो ग्रेविटेशन से रिलेटेड जो है आप बेसिक क्वेश्चन जरूर पढ़ना, बाकी जो सिलेबस पहले से है वो एज it is है ही, ठीक है। बाकी के जो सिलेबस हैं वो वैसे ही हैं जो पहले से मैंने सिलेबस बनाया हुआ था, ठीक है। पूरा डिस्कस नहीं करेंगे कि हाँ क्या-क्या चीज़ है, टॉपिक आपका पूरा लिखा हुआ है, आप पीडीएफ डाउनलोड करके आराम से इसको पढ़ना, ठीक है। सोम में आपका सेम सिलेबस है, सोम में कोई चेंजेस नहीं है, ऑलरेडी सारे टॉपिक ऐड कर रखे हैं। थ्योरी ऑफ फेलियर जो है आप या तो सोम में पढ़ लो या आप मशीन डिज़ाइन में पढ़ लो, कहीं भी रहता है, ठीक है। चलो, तो उसके बाद जो है वो आपका theory of machine, theory of machine में एक टॉपिक ऐड किया हुआ है, इससे कभी क्वेश्चन आया नहीं है, एक बार एमसीएफ में आया हुआ था दो क्वेश्चन, ठीक है। एमसीएफ का अब एग्जाम अलग से होता नहीं है, इस बार जो एग्जाम हुआ था वो URSC नहीं कराया था एक पोस्ट के लिए, तो बैलेंसिंग से अभी तक किसी में क्वेश्चन देखा नहीं गया है, ठीक है। बाकी इसको ऐड कर दिया है कि इन केस ऑनलाइन एग्जाम हो रहे हैं तो क्वेश्चन आ भी सकते हैं। बाकी के सारे के सारे टॉपिक वही हैं पहले से जो हैं आपके, ठीक है। आपका सिंपल मैकेनिज्म हो गया, गियर एंड गियर ट्रेन हो गया, बेल्ट ड्राइव से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं आजकल, न्यूमेरिकल भी आ रहे हैं, तो ये टॉपिक स्किप मत करना। नॉर्मली बहुत सारे एग्जाम में ये टॉपिक नहीं रहता तो नहीं पढ़ाया जाता है, but ISRO point of view से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। गवर्नर हो गया आपका, फ्लाई व्हील हो गया, कैम एंड फॉलोअर हो गया और फिर वाइब्रेशन हो गया, ठीक है। तो जितना टॉपिक आपका एग्जाम में आते हैं क्वेश्चन में आप देखोगे, ठीक है, तो वो सारे के सारे टॉपिक मैंने यहाँ पे ऐड कर रखे हैं। क्या नया किया वो मैंने आपको बता दिया। बैलेंसिंग में बस बेसिक आपको टाइप्स ऑफ बैलेंसिंग पढ़ना है और इससे जो है वो किस कितने टाइप्स के बैलेंसिंग होते हैं, इंजन वगैरह में अलग अलग टाइप के इंजन में किस टाइप की बैलेंसिंग होती है, तो ये बेसिक जो है थ्योरी क्वेश्चन आप इससे पढ़ सकते हो, ठीक है। जैसे कि एसएससी जेई में क्वेश्चन जो आए हुए हैं इससे। मशीन डिज़ाइन के बारे में बात करें तो बहुत ज़्यादा वेटेज है, पावर स्क्रू है, थ्योरी ऑफ स्प्रिंग, उसके अलावा शाफ्ट कीज कपलिंग हो गया, बेरिंग हो गया। बेरिंग तो आप छोड़ ही नहीं सकते हो, एमडी से क्वेश्चन आ रहा है तो बेरिंग से ज़रूर रहेगा एक या दो क्वेश्चन, ठीक है। और न्यूमेरिकल स्पेशली इससे काफ़ी आते हैं, एंटी फ्रिक्शन बेरिंग का हो गया और फिर जनरल बेरिंग से, इन दोनों से न्यूमेरिकल आते हैं, ओके। फिर उसके अलावा रिविटेड और वेल्डेड जॉइंट हो गया और फिर डिज़ाइन अगेंस्ट फ्लक्चुएटिंग लोड। तो ये आपके जो है वो सिलेबस टारगेट बैच वालों की, हाँ जो विक्रम जो टारगेट बैच में पहले से हैं उनको विक्रम बैच ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है, उनकी वहाँ भी लाइव क्लास होगी, ठीक है।
फ्लूइड मैकेनिक्स, इसमें जो है ऑलमोस्ट सभी के सभी वही टॉपिक हैं, आ, कुछ नया ऐड नहीं करा। फ्लूइड प्रॉपर्टीज़ पढ़ना है, pressure measurement, hydrostatic force, buoyancy और फ्लोटेशन हो गया, फ्लूइड काइनेमेटिक्स हो गया, डायनेमिक्स और फ्लो मेजरमेंट हो गया आपके, और विस्कस फ्लो हो गया, ठीक है। इसमें लैमिनर और टर्बुलेंट फ्लो के बारे में, फ्लो थ्रू पाइप्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर डायमेंशनलेस नंबर्स हो गया, इम्पैक्ट ऑफ जेट हो गया, हाइड्रोलिक मशीनरी में आपका हाइड्रोलिक टरबाइन हो गया, पंप हो गया, और फिर उसके बाद फ्लूइड सिस्टम। कभी-कभी एक दो क्वेश्चन आ जाते हैं कि हम एक्यूमुलेटर क्या होता है, इंटेंसिफायर, बहुत कम इससे क्वेश्चन आए हुए हैं, लेकिन तैयार करके जाओ, थोड़े से टॉपिक्स हैं, ठीक है। हाँ, इसके बाद जो है ELECTRONICS का नंबर आएगा। मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि पहले Mechanical का बताऊंगा, फिर ELECTRONICS का, फिर उसके बाद बेसिक थर्मोडायनेमिक्स थोड़ा सा मैं फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ। थर्मो में भी मैंने वही टॉपिक रखे हुए हैं जो आपका पहले से ये सिलेबस में था, कुछ नया ऐड नहीं करा, तो जो आपका सिलेबस में है वही है बिल्कुल एग्जैक्टली। आईसी इंजन में भी बिल्कुल सेम टू सेम आपको आ, ये टॉपिक्स पढ़ने हैं, बेसिक्स और एयर स्टैंडर्ड साइकिल पढ़ने हैं, कंबशन, फ्यूल और एमिशन, ठीक है। और इसमें जो है आपका आ, एक और चीज़ है वो भी आ, वो भी आपको ज़रूर पढ़ना है, टेस्टिंग है, ठीक है ना। इसमें टेस्टिंग भी ऐड किया हुआ है, ठीक है, आपका परफॉर्मेंस और टेस्टिंग होता है। और फिर रेफ्रिजरेशन और एयर कंडीशनिंग में रेफ्रिजरेशन आपका पूरा का पूरा साइकिल हो गया, ठीक है ना। उसके बाद रेफ्रिजरेंट हो गया, इक्विपमेंट्स हो गया, ठीक है। और फिर, फिर आपका आ जाता है एयर कंडीशनिंग यानी कि साइकोमेट्री, ठीक है। तो साइकोमेट्री से काफ़ी क्वेश्चन आते हैं। पावर प्लांट में क्या क्या पढ़ना है आपको, स्टीम पावर प्लांट में बॉयलर, स्टीम टरबाइन हो गया, और बेसिक जो है वो टरबाइन के बारे में, ठीक है ना। और बॉयलर माउंटिंग्स वगैरह हो गए, और बेसिक्स बॉयलर के क्लासिफिकेशन से क्वेश्चन आते हैं। फिर एयर कंप्रेसर आपको पढ़ना है, एयर कंप्रेसर से क्वेश्चन आते हैं। फिर उसके अलावा नोजल हो गए, और फिर गैस टरबाइन हो गया। ये चार टॉपिक्स हैं पावर प्लांट में करने हैं, ठीक है। ये लिस्ट थर्मल एप्लीकेशन जो है वो बहुत कम, सभी एग्जाम में इसके वेटेज बहुत ही कम रहे हैं, तो इसीलिए इस पर लिस्ट फोकस करना है, जिस पे वेटेज ज़्यादा है उस पर ज़्यादा फोकस करना है। हीट ट्रांसफ़र में बेसिक मोड्स हो गए, कंडक्शन, कन्वेक्शन, हीट एक्सचेंजर मैंने नया ऐड किया हुआ है क्योंकि कई एग्जाम में एल एम टी डी पूछा गया है, ठीक है, और ISRO नहीं तो दूसरे एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए इसको ऐड कर दिया है। बेसिक टाइप्स, पैरेलल और काउंटर फ्लो, ठीक है। चलो अभी हम इस वीडियोस में, ये सेशन में हम सिर्फ जो है वो आ, आपका जो सिलेबस डिस्कस कर रहे हैं वो टेक्निकल असिस्टेंट का, ठीक है। फिटर का कोई सिलेबस नहीं है आपका, जो एग्ज़ाम एनालिसिस करो, ठीक है। बाकी जो ब्रांच के अगर कोई सिलेबस जाना चाहते हैं तो आप मेरे को ज़रूर मैसेज करना, ठीक है। और जो पहले से एग्ज़ाम दिए हुए हैं वो ज़रूर बताना, क्योंकि आप लोग एनालिसिस करके दोगे तो मैं उस पर भी अलग से वीडियो बना दूंगा, ठीक है। अगर आप लोग फिटर से हो तो आप लोग पेपर एनालिसिस करो, उस पर भी मैं वीडियो बना दूंगा। अगर मान लो आपका इलेक्ट्रिकल है, आपने एग्ज़ाम दिए हुए हैं या पेपर आपने एनालाइज कर रखा है तो शेयर करोगे तभी वीडियो बना पाऊँगा, ठीक है। अभी मेरे पास Mechanical का मैं खुद सारा करता हूँ, ठीक है। तो इस वजह से, इस वजह से आ, बाकी जिसका नॉलेज नहीं है मेरे को, जिस पे मैंने, मुझे एक्सपीरियंस नहीं है, तो उस पे जो है वो मैं आ, इसीलिए मैं उसके वीडियोस नहीं बनाता कि कहीं से भी कुछ भी उठाया सिलेबस और बता दिया कि ये ये पढ़ लो, तो वैसा मैं बिल्कुल नहीं करता जो एनालिसिस किया हुआ है, ठीक है। चलो अब जो है हीट ट्रांसफ़र आपका हो गया। इसके बाद मटेरियल साइंस है। मटेरियल साइंस बहुत ज़्यादा ISRO पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्रिस्टल स्ट्रक्चर, मटेरियल प्रॉपर्टीज़ और Mechanical टेस्ट, ठीक है। स्किल टेस्ट के एस्पेक्ट में Mechanical टेस्ट आपका इंपॉर्टेंट है, आपका रिटन टेस्ट के लिए भी और स्किल टेस्ट के लिए भी। उसके बाद आयरन कार्बन डायग्राम हो गया और हीट ट्रीटमेंट, और उसके अलावा जो है वो फेरस और नॉन फेरस आपके एलिमेंट्स हो गए, ठीक है। तो ये मटेरियल साइंस में है। प्रोडक्शन में आ, आ, काफ़ी चेंजेस आए हैं, आपको मैं डिस्कस करके अभी बताऊंगा। प्रोडक्शन में आपका प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में वेल्डिंग और कास्टिंग, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन आजकल और भी जो आ, किसी किसी एग्जाम में, जैसे कि IPRC में आपका CIM से पूछा गया था, यानी कि कंप्यूटर इंटीग्रेटेड मैन्युफैक्चरिंग, मेट्रोलॉजी और मेजरमेंट से आते हैं, हमेशा क्वेश्चन आते हैं और रिसेंटली एग्जाम में भी आए हुए हैं। फॉर्मिंग से थोड़ा बहुत क्वेश्चन आता है, बट एक दो क्वेश्चन आता है उसको आप स्किप नहीं कर सकते हो, ठीक है। उसके अलावा मशीनिंग हो गया और फिनिशिंग हो गया। मशीनिंग में आपके आ, सारे टॉपिक्स हो गए, मशीन टूल, मशीनिंग प्रोसेस हो गए और फिनिशिंग प्रोसेस हो गए आपके, ग्राइंडिंग हो गया और भी जो फिनिशिंग ऑपरेशन है, अनकन्वेंशनल मशीनिंग हो गया और फिर CIM यानी कि कैड कैम जो आपके CNC मशीन हो गए, ठीक है। तो ये सभी टॉपिक जो है वो आपको करने हैं। फिर आ जाता है इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग और मैनेजमेंट, जिसमें ब्रेक इवन एनालिसिस और इन्वेंट्री कंट्रोल, इन दोनों से क्वेश्चन आए हुए हैं अभी के लास्ट के दो तीन साल में, ऑनलाइन एग्जाम या ऑफलाइन हुआ है 2021-22 में, तो इसीलिए ये अलग से ऐड किया हुआ। इन्वेंट्री पहले से डाला हुआ था, ब्रेक इवन आपके सिलेबस में नहीं था, बट क्लासेस में कराए हुए थे पहले, ठीक है। वर्क स्टडी से क्वेश्चन आते हैं हमेशा, क्वालिटी कंट्रोल हो गया, पार्ट CPM हो गया और प्रोडक्शन प्लानिंग एंड कंट्रोल, ठीक है। जिसमें से जैंट चार्ट से तो हर एग्जाम में क्वेश्चन आता है, इसमें से एक ही क्वेश्चन कम से कम अब तक दस बार आ गया होगा, ठीक है। चलो तो इसके बाद बेसिक साइंस ये अलग से ऐड किया हुआ है, ये आपको अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि इसका सिलेबस बहुत वास्ट है। लेकिन अगर आप नॉन टेक एग्जाम के लिए थोड़ा बहुत पढ़ रहे हो तो थोड़ा बहुत आप जो है वो दसवीं का फिजिक्स और केमिस्ट्री पढ़ लेना, दसवीं और नौवीं का, ठीक है, क्योंकि उससे बेसिक क्वेश्चन आते हैं और वो क्वेश्चन आपको पता होता है, ठीक है। एक दो क्वेश्चन आए हुए हैं प्रीवियसली दो तीन एग्जाम में, ठीक है, तो इसीलिए कोई Electronics से क्वेश्चन आ गया, कोई इलेक्ट्रिकल से आ गया, जैसे कि एक ओम्स लॉ का आया था अभी रिसेंटली, और ऐसे पीएच पूछ लिया वाटर का, या आ, आपका लेंस से रिलेटेड क्वेश्चन हो गया, या आपका रिफ्रैक्शन से, तो ऐसे बेसिक क्वेश्चन आते हैं जो आपको अलग से करने की ज़रूरत नहीं है, नॉर्मली आपको आते हैं, थोड़ा बहुत रिवाइज कर सकते हो, ठीक है। उसके अलावा इंजीनियरिंग ड्राइंग से हमेशा बेसिक सिंबल्स वगैरह से क्वेश्चन आते हैं, या प्रोजेक्शन से, या first angle projection, second angle, और आपके ऑर्थोग्राफिक ड्राइंग से रिलेटेड तो रिटर्न में नहीं आता, लेकिन स्किल टेस्ट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। तो बेसिक जो है वो क्वेश्चन आपके आते हैं यहाँ पे प्रोजेक्शन से और इंस्ट्रूमेंट के सिंबल से, ठीक है। उसके बाद आ जाता है आपका अप्लाइड मैथमेटिक्स, जो डिप्लोमा का मैथ है, बेसिक एप्टीट्यूड हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपका मैथ में डिप्लोमा के सारे टॉपिक्स हैं, ठीक है, ये आपको करने ही करने हैं। और वेटेज जो है ऑनलाइन एग्जाम में सात से आठ क्वेश्चन, दस क्वेश्चन तक आ चुके हैं, तो इसीलिए बहुत ज़्यादा है, और इसीलिए मैंने पहले आपको वेटेज दिखा दिया, ठीक है। बेसिक एप्टीट्यूड से तो सिर्फ मैथ के नहीं आ रहे हैं, एप्टीट्यूड के भी क्वेश्चन आ रहे हैं, जैसे कि आपका अर्थमेटिक हो गया, या आपका ट्रिग्नोमेट्री से हो गया, चाहे आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गया, इन सभी टॉपिक से आपके क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ख़त्म होता है Mechanical का सिलेबस। अगर टॉपिक काउंट करें तो सोलह हो गए, जिसमें से आपके तेरह जो है वो Mechanical के हैं और तीन टॉपिक जो है वो आपका है तो Mechanical का ही, लेकिन ये आपको इसको अलग रख सकते हो, ठीक है। जो कोर Mechanical है वो तेरह सब्जेक्ट हो गए और नॉन कोर में आपका ये तीन सब्जेक्ट हो गया, ठीक है। तो यहाँ से आपको Mechanical के सिलेबस तो क्लियर हो गया, ठीक है। पीडीएफ या तो आप ऐप से डाउनलोड कर सकते हो या टेलीग्राम से, लिंक मैं इस सेशन के बाद जो है वो कमेंट में पिन कर दूंगा, ठीक है ना, कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन में भी ऐड कर दूंगा, ठीक है। हाँ, आपको प्रीवियस ईयर और सिलेबस कैसे डाउनलोड करना है वो, जैसे ऐप ओपन करोगे तो होम स्क्रीन आएगा, उसमें आप ये कोर्स वाला सेक्शन पे क्लिक करोगे, ठीक है ना, वहाँ पे आप सिलेबस या प्रीवियस ईयर सर्च करोगे तो ये जो है वो कोर्स एक अलग से कोर्स बनाया हुआ है। देखो वन रुपीज़ ये ऐप पे वन रुपीज़ आपको दिखाएगा, अगर ये आप नहीं भी परचेज करते हो तो भी आपका प्रीवियस ईयर का पेपर और सिलेबस डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है ना, बिना Enroll करे। बाकी Enroll कर लोगे तो आपको नया चीज़ इसमें ऐड होगा तो वो भी दिखाएगा। इससे मिनिमम नहीं ऑप्शन रहता है, इसीलिए वन रुपीज़ किया हुआ है, ज़ीरो का ऑप्शन है ही नहीं, ठीक है। आप लोग में से काफ़ी लोग बोलते हैं कि सर <laughs> वन रुपीज़ में प्रीवियस ईयर और सिलेबस रखते हो, तो वो मिनिमम ऐप पे ऐसा सिस्टम है इस वजह से, ठीक है। वहाँ पे जाके कंटेंट सेक्शन इसको ओपन करना है, कंटेंट सेक्शन में आपको आईपी जैसे कि प्रीवियस ईयर का फो, फोल्डर ISRO का दिख जाएगा आपको, ठीक है। <coughs> सॉरी, ठीक है, तो सॉरी थोड़ा गला फंस गया। यहाँ पे सबका फोल्डर मैंने बना रखा है, तो ISRO का अलग से फोल्डर है, उसमें आप जाके आप डाउनलोड कर सकते हो प्रीवियस ईयर, ठीक है। अब बात करेंगे Electronics का, ठीक है। Mechanical का यहाँ तक किसी को कोई डाउट हो तो बताओ। Electronics में मैं बहुत ज़्यादा डिस्कस तो नहीं कर पाऊँगा, बट आपको एक सिलेबस का ओवरव्यू ज़रूर दे दूंगा, बाकी आप इसमें से पढ़ लेना, ठीक है। क्योंकि Mechanical से हूँ तो Electronics में डिटेल बहुत ज़्यादा क्या रहता है क्या नहीं वो मैं नहीं बता पाऊँगा, ठीक है। एनालिसिस का अलग से मैं वीडियो डाल दूंगा, ठीक है। हाँ, विक्रम बैच में देखो, बैच आपके लॉन्च किस लिए हुए हैं, पूरा सिलेबस उसमें कवर कराया जाएगा, और सबसे इम्पॉर्टेंट है कि उसमें आपका प्रीवियस ईयर जो है वो टॉपिक वाइज कराया जाएगा। एक टॉपिक खत्म होगा तो उसका प्रीवियस ईयर का टॉपिक भी कराया जाएगा, ठीक है। डाउट कैसे सॉल्व करें, देखो क्वेश्चन है तो डाउट आप ग्रुप में डिस्कशन करो, ठीक है। अगर आपको दिक्कत होता है आप बैच ज्वाइन करोगे तो वहाँ पे ग्रुप डिस्कशन है, या टेलीग्राम पे फ्री में आप ISRO का अलग से ग्रुप बनाया हुआ है वहाँ पे डिस्कस कर सकते हो, मुझसे पूछ सकते हो अगर फिर भी नहीं कहीं पे भी आपका रिजॉल्व हो रहा है तो, ठीक है। चलो, तो सात तारीख से आपका क्लास होगा, और किसी को डाउट नहीं है तो Electronics का स्टार्ट करते हैं फिर, ठीक है। चलो, तो यहाँ पे जो है वो आपके Electronics में नेटवर्क थ्योरी हो गया, control system, digital electronics, basics electronics, और उसके अलावा जो है वो आपका एनालॉग Electronics, ठीक है। और जितने लोगों को ठीक है, अभी कैसे बैच वगैरह ज्वाइन करना है मैं एंड में बता दूंगा, ठीक है। अभी मैं Electronics का थोड़ी देर वेट कर लो, Electronics का मैं डिस्कस कर लेता हूँ, बस सिलेबस में आपको बताने Electronics के बच्चों को, ठीक है। एनालॉग हो गया, आ, सारे टॉपिक्स हैं जो आपके डिप्लोमा लेवल पे आते हैं, डिटेल में दिए हुए हैं, और कुछ कुछ टॉपिक जो हैं वो नए पूछे गए हैं वो भी ऐड कर दिया, जैसे कि सी लैंग्वेज हो गया, वी एच डी एल हो गया आपका, ठीक है, और बेसिक फिजिक्स हो गया। बाकी मैथ जो है वो आपका सेम है, मैथ यहाँ भी पूछा जाता है Electronics में जैसे कि Mechanical में पूछा जाता है, ठीक है। और Electronics के लिए आप लोग सैटेलाइट बैच ज्वाइन कर सकते हो, ये रिकॉर्डेड बैच है, इसका कोई अभी लाइव क्लास नहीं है, लाइव क्लास अभी सिर्फ Mechanical का स्टार्ट हुआ है, ठीक है। अभी हम प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी की बात करेंगे जो सभी के लिए कॉमन रहेगा, ठीक है। आ, कैसे लॉगिन करना है लैपटॉप के लिए, ठीक है। देखो आ, उसमें आपको जो है वो सारा चीज़ बेसिक से कराया जाएगा, प्रीवियस ईयर भी कराया जाएगा, प्रैक्टिस क्वेश्चन भी कर, कराए जाएंगे, तो सारा चीज़ आपको उसमें होगा। तो पूरा एग्ज़ाम क्रैक करने के जितने भी चीज़ आते हैं वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी जो है वो काफ़ी लोग ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, ये सभी के लिए। एक मैं अलग से भी वीडियो बना दूंगा, ठीक है ना, एक मैं अलग से भी वीडियो बना दूंगा आपका थोड़ा सा डिटेल स्ट्रैटेजी के बारे में। यहाँ पे थोड़ा सा मैं सेशन को शॉर्ट रखूँगा क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। देखो जो नए बच्चे हैं वो तो सबसे पहले जो है वो आ, आप जो है वो या तो खुद पढ़ाई स्टार्ट करो, आप कहीं से आप कहीं और से कोर्स ज्वाइन किए हो वहाँ से कर सकते हो, या आ, जो हमारा लाइव क्लास का बैच है वो ज्वाइन कर सकते हो, Mechanical का या ELECTRONICS का आपका रिकॉर्डेड बैच, ठीक है। तो पहले तो आपका सिलेबस कंप्लीट करना है। पहला स्टेप होगा कि पूरा सब्जेक्ट वाइज सिलेबस जो है बेसिक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करने हैं, ठीक है। अगर आप पुराने स्टूडेंट हो, ऑलरेडी पहले से एग्जाम अपने सिलेबस कंप्लीट कर चुके हो, तो आपको रिवीजन पे ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। उसके बाद जो है वो प्रीवियस ईयर लगाओ, सिर्फ ISRO का ही नहीं, ISRO का तो करना ही है। ISRO में आप टेक्निकल असिस्टेंट के अलावा साइंटिस्ट के कर सकते हो, और उसके अलावा जो है वो एक और चीज़ है कि आप जितने भी जेई एग्ज़ाम है, ठीक है ना, उन सभी के क्वेश्चन पेपर लगा सकते हो, चाहे वो किसी बुक से लगाओ, ठीक है, या आप जो है वो क्वेश्चन पेपर लगाओ, ठीक है। क्वेश्चन पेपर ऑलरेडी मैंने ऊपर बता दिया अभी कि कहाँ से डाउनलोड करना है, ऐप में कैसे मिलेगा, ठीक है। और उसके बाद जो है प्रैक्टिस बुक जो है वो बुक से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो, चाहे आपका जैन हो गया, खुर्मी हो गया, Mechanical का, या वाईसीटी का जेई और एई के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, एसएससी जेई के मेडिजी जो पब्लिकेशन का है उसका भी कर सकते हो। और इसी की बात करें तो जेबी गुप्ता है, वाईसीटी का जेई और एई का भी है, तो ये चीज़ कर सकते हो। तो जब भी एक चीज़ का ध्यान रखना, जब भी आप सिलेबस कंप्लीट करके और प्रैक्टिस कर रहे हो ना, ठीक है ना, तब जो है वो आ, आपको कुछ भी डाउट होता है वहाँ पे जो आपको नहीं पता है या आपने नहीं पढ़ा, ठीक है, या आपके नोट्स में नहीं है, तो उसको ऐड किया करो, चाहे वो अलग से पेज पे करो, वहाँ पे जहाँ पे वो टॉपिक है वहाँ पे लगा दो, पिन कर दो, या वहाँ पे खाली जगह है राइट हैंड साइड में तो कहीं भी वो चीज़ें ऐड कर दो, ठीक है। इससे आपका नोट्स के जो वेटेज हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होंगे, ठीक है। नोट्स के जो वेटेज हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होंगे। जो एक्स्ट्रा चीज़ें आपको एग्जाम में कई चीज़ें ऐसे फैक्चुअल चीज़ें होती है, डेटा होता है, कई वैल्यूज़ होते हैं जो नॉर्मली कई बार क्लास में अगर नहीं कराया जाता है तो आपको टेस्ट सीरीज से वो चीज़ पता चल जाता है, या कोई आप ऑब्जेक्टिव सॉल्यूशन प्रीवियस ईयर वाली बुक्स हैं वहाँ पे दिए हों तो वहाँ से पता चलता है। तो ऐसे कुछ ऐसे टॉपिक्स भी होते हैं, कुछ फैक्चुअल डेटा होता है, तो उस वो चीज़ें एग्ज़ाम के एंड में आपको रिवाइज करने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही आपने टेस्ट सीरीज लगाया, वहाँ पे वो चीज़ मिला, आपके नोट्स में नहीं है, फिर भी आपने उसको इग्नोर कर दिया, फिर वही चीज़ आपको एग्जाम में पूछा जाए वो चीज़ याद नहीं आया, फिर क्या करोगे? क्योंकि रिवाइज तो आप अपना नोट्स ही करते हो, टेस्ट सीरीज तो रिवाइज नहीं करते हो, ठीक है। तो वो चीज़ें जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और वो जब काम आएगा जब बहुत ज़्यादा आपका सिलेबस पाइलअप हो जाएगा, सारा टॉपिक आपको 14 से 15 सब्जेक्ट, यहाँ पे, अ, टोटल ISRO का देखा जाए तो 16 टॉपिक हो गए, तो 16 सब्जेक्ट जो है वो एक साथ एग्जाम में लेके जाने होते हैं, इसीलिए रिवीजन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्ले करता है रोल, ठीक है। तो अगर आप पढ़ाई कर रहे हो क्लास में तो, अ, अगर मान लो आप, अ, आपने 3 घंटे पढ़े या सेल्फ स्टडी करो या, अ, आप कहीं भी ऑनलाइन कर रहे हो या लाइव क्लासेस कर रहे हो, तो अगले दिन एक तो उस क्लास के जस्ट बाद आप रिवाइज किया करो पूरा, दस बा-, दस पंद्रह मिनट टाइम लगेगा आपको, इससे ज़्यादा नहीं लगाना, बस गो थ्रू करना है। फिर अगले दिन क्लास होने से पहले वो चीज़ ज़रूर एक बार रिवाइज करो। तो जब दो बार एक ही चीज़ को रिवाइज करोगे तो रिटेंशन बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा और ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो तो अभी जो है वो, अ, यहाँ पे, अ, आपको ये चीज़ें बता दिया। तो एग्ज़ाम से पहले आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि हर सब्जेक्ट आपको एटलीस्ट 5 बार रिवाइज हुए होंगे कि नहीं, ठीक है ना। ये आप अलग से आप एक सीट भी बना सकते हो कि कौन सा सब्जेक्ट कितने बार रिवाइज किए हो। तो एग्ज़ाम से पहले एटलीस्ट 5 बार रिवीजन होना चाहिए, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और शॉर्ट्स, जो शॉर्ट नोट्स में इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट और फॉर्मूला है उसके अलग से माइक्रो नोट्स बना सकते हो सेपरेट, जिसमें लास्ट टाइम में एग्जाम से 1-2 दिन पहले जो काम आएगा, ठीक है। तो ये एक स्ट्रैटेजी है, इसमें अगर आपको कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो, ठीक है। टाइम के शेड्यूल के लिए मैं अलग से सोचा है कि वीडियो बना दूंगा, क्योंकि ये सेशन बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा इस वजह से। एक कैसे पढ़ाई के लिए टाइम टेबल होना चाहिए उसके लिए सोचा है एक अलग से आपका सेशन ले लूँगा या वीडियो बना दूंगा, ये ठीक रहेगा। देखो आप, अ, एक चीज़ आप लोग ध्यान रखना है कि ज़रूरी नहीं है कि आप सुबह उठ के पढ़ोगे। बहुत सारे बच्चे मेरे से पूछते हैं कि सर मैं, अ, सुबह नहीं उठ पाता हूँ, अ, रात को मैं देर तक जग जाता हूँ। देखो आप कोई भी टाइम पे पढ़ो, लेकिन आप, अ, डिसिप्लिन के साथ पढ़ो। आप एक प्रॉपर अपना प्लान बनाओ कि मैं एक दिन में 6 घंटे अगर पढ़ना है तो 6 घंटे पढ़ रहे हो। अगर जॉब कर रहे हो तो आपको कम टाइम मिल रहा है, लेकिन उस टाइम को अच्छे से यूटिलाइज करो। ये नहीं कि आपका किताब रखा हुआ है, आप फ़ोन पे लगे हो, डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो। तो टाइम का यूटिलाइज करो अच्छे से, चाहे रात को पढ़ो, दिन को पढ़ो, दोपहर में पढ़ो, जो भी टाइम पे पढ़ो, लेकिन सही से पढ़ो, ये मैं बोलूँगा। और उसी हिसाब से अपना टाइम टेबल बनाओ। अगर आप लोग नॉन टेक की भी तैयारी साथ में करनी है तो टेक्निकल को भी टाइम दो, नॉन टेक को भी टाइम दो, ऐसे ही 60 40 70 30, जितना आपका जो सब्जेक्ट वीक है उस पर ज़्यादा टाइम दो, जो थोड़ा सा अच्छा है उस पर कम टाइम दो। तो ये चीज़ों का ध्यान रखना है आपको।
ठीक है, तो यहाँ तक किसी को कोई डाउट है बताओ। बाकी जो आपके कोर्सेस हैं वो आपको ऐप पे मिल जाएंगे, ठीक है। टारगेट बैच में आपको सभी एग्जाम के लिए एक्सेस होगा, वो विक्रम बैच का भी लाइव क्लास वहाँ पे मिलेगा अगर आपने ज्वाइन किया हुआ है। अगर आप सिर्फ ISRO का ज्वाइन करना चाहते हो तो विक्रम बैच ज्वाइन कर लो Mechanical के लिए, इसमें लाइव क्लास सात अप्रैल से स्टार्ट होगी। और बाकी जो है वो सैटेलाइट बैच, Electronics का रिकॉर्डेड बैच है। उसके अलावा जो हमारे कॉम्बो कोर्स हैं रिकॉर्डेड Mechanical के भी अवेलेबल हैं हिंदी और इंग्लिश मीडियम में, ठीक है। उसके अलावा आर के जैन और भी बहुत सारे कोर्स हैं, वो आप जो है वो ऐप पे जाके चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। और आपको अगर इनकेस जो है वो सिलेबस आप पूछ रहे थे सिलेबस कहाँ से, तो सिलेबस मैं यहाँ पे इसमें अपलोड कर दूंगा और ISRO का जो है यहाँ पे ऐड हो जाएगा और इसका लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है, कमेंट सेक्शन में भी। बाकी आ, उसके अलावा जो है वो इनकेस आपको आ, कोई भी कोर्स ज्वाइन करना है तो ऐप डाउनलोड करो या आप ब्राउज़र में भी आप इंस्टॉल कर सकते हो, ब्राउज़र में भी आप एक्सेस कर सकते हो। लिंक आपको आ, इस पीडीएफ में आ, सारा चीज़ रहेगा, ठीक है। और उसके अलावा किसी को कोई डाउट है तो पूछ सकते हो। अभी जो है वो सात अप्रैल तक जो है वो आपका विक्रम बैच पे फाइव हंड्रेड का डिस्काउंट है, तो जो आपके वहाँ पे आप लगा सकते हो। डेमो लेक्चर अपलोड किया हुआ है, ठीक है, तो वो भी आप देख सकते हो पहले और उसके बाद आप Enroll कर सकते हो, ठीक है। तो इसके अलावा अगर आपके कोई क्वेश्चन हो तो मुझे बता सकते हो आप। जितना भी चीज़ें इसमें डिस्कस करना था आज के सेशन में वो मैंने कंप्लीट कर दिया है। अब एक बार वीडियो के टॉप पे आ जाते हैं, यानी कि पीडीएफ के टॉप पे। सर एप्लीकेशन फ़ी सात सौ डिडक्टेड माय अकाउंट, दो दिन तक वेट करो, उसके बाद नहीं होगा तो फिर मेल करना आप, ठीक है ना। आपको ऑलरेडी बताया है कि डाउट है तो आप ग्रुप में डिस्कस करो, आप मुझसे व्हाट्सएप पे पूछ सकते हो, ठीक है। और हाँ, व्हाट्सएप पे अगर आप कभी भी कुछ पूछ रहे हो तो आप वेट ज़रूर करना, ठीक है, क्योंकि डेली मेरे पास काफ़ी सारे मैसेज आते हैं, तो एक बार मैं बैठ के, क्योंकि हाँ बिल्कुल ये ऐसा नहीं कि आपने मैसेज किया और आपको रिप्लाई मिल जाएगा, तो थोड़ा वेट करना, ठीक है। तो डाउट है जिसको भी, कोई भी डाउट होता है तो आप लोग टेलीग्राम पे ग्रुप है, ऐप पे भी जो है वो, ऐप पे जो है वो आप कोई भी बैच ज्वाइन करते हो तो उसका एक ग्रुप बन जाता है, ठीक है। हाँ, Mechanical में सबसे पहले इंजीनियरिंग मैकेनिक्स से स्टार्ट होगा सात अप्रैल से, ठीक है। चलो, और किसी को कोई डाउट है जल्दी बताओ, और किसी को कोई डाउट है? फिर सेशन को ख़त्म करें यहाँ पे।
Laptop में लॉगिन करने के लिए मैंने लिंक ऑलरेडी शेयर कर रखा है, ठीक है। बाकी ये पीडीएफ जो है वो सिलेबस का आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा और ऐप पे मिल जाएगा, दोनों जगह मिल जाएगा। Mechanical का जो है वो Mechanical का जो है वो आपका आ, टार, आ, जो आपका टारगेट बैच है या विक्रम बैच, ये लाइव क्लास है, उसके अलावा बाकी के रिकॉर्डेड बैच है, ठीक है। देखो आप लोग इजीली सर्च करके टेलीग्राम पे आप Mechanical Adda सर्च कर लो, ISRO Technical Assistant सर्च कर लो, आपको ग्रुप मिल जाएगा, ठीक है। विक्रम बैच आपका लाइव क्लास बैच है, टारगेट बैच या विक्रम बैच आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। नॉन इंजीनियरिंग स्टूडेंट के लिए कौन से ऑप्शन है अभी जॉब के लिए? देखो नॉन इंजीनियरिंग के बारे में बहुत सारे ऑप्शन है, ठीक है। उसके लिए आपको यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे। एनपीसीआईएल काकरापार का देखो, नरोरा का आज हो गया, उसका रिजल्ट भी आ गया, कल इंटरव्यू भी है, बाकी इसका भी आ जाएगा, ठीक है। आ, जो क्लासेस है वो आप डेमो लेक्चर देखो, आपको आइडिया लग जाएगा। ज़्यादातर एक्सप्लेनेशन हिंदी में होगा, बट इंग्लिश में भी मैंने रिपीट करे हुए चीज़ों को, मैथ भी रहेगा, ठीक है। Okay, so the classes will be mix of Hindi and English both. Okay, normally Hindi में जैसे मैं आपका सेशन लेता हूँ वैसे ही रहेगा, बाकी जो है वो आपका जहाँ पे इम्पोर्टेंट लगता है कि ये चीज़ बहुत सारे जो साउथ के स्टूडेंट हैं उनको नहीं समझ में आया तो इंग्लिश में भी रिपीट कर दूंगा। वीएसएससी का अगले दो महीने के अंदर जो है वो वैकेंसी आने वाली है, बहुत सारे वैकेंट सीट है वहाँ पे। देखो Mechanical से हो तो IPRC के लिए, अगर सिर्फ IPRC के लिए ज्वाइन करना है, सिर्फ ISRO के लिए, तो आप टारगेट विक्रम बैच ज्वाइन करो और सभी एग्जाम के लिए टारगेट बैच। I think अब सारे क्वेश्चन रिपीटिव आ रहे हैं, तो आप वीडियो को थोड़ा सा स्टार्टिंग से देखना, बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे आ, जो मैंने ऑलरेडी बता दिए हैं। आप सेशन को यहीं ख़त्म करते हैं। सर टेस्ट सीरीज़ में अनलिमिटेड, देखो अनलिमिटेड अटेम्प्ट का कोई मतलब रहता नहीं, बहुत सारे बच्चे ऐसा कहते हैं तीन से तीन अटेम्प्ट बहुत होता है। देखो आप लोग आ, एक चीज़ मैंने देखा हुआ है कि कई बार अटेम्प्ट करके आप लोग जो है वो क्वेश्चन को याद करने की कोशिश करते हो, जो कि करना नहीं होता है। सर जी एनपीसीआईएल में प्रोडक्शन, देखो प्रोडक्शन जो है वो सिर्फ एक ही जगह दिक्कत करते हैं, वो आपका काकरापार है, ठीक है, वहीं पे दिक्कत करते हैं, बाकी नरोरा में कोई दिक्कत नहीं होता और भी एनपीसीआईएल के सेंटर में कोई भी दिक्कत नहीं रहता है, ठीक है।
चलो तो मैं सेशन को यहीं पे ख़त्म करता हूँ अब, ठीक है। और सभी के डाउट क्लियर हो गए, सेशन यहीं ख़त्म करूँ। अगर आपको कोई और डाउट होता है तो आप व्हाट्सएप पे पूछ लेना, ठीक है ना। कोई और डाउट होता है तो आप व्हाट्सएप, हाँ लाइव क्लास का रिकॉर्डिंग आपको रहेगा, क्लास के बाद ऑटोमेटिक अपलोड हो जाता है। IPRC में मैथ एप्टीट्यूड भी रहेंगे। देखो IPRC में लास्ट टाइम SDSC में भी नहीं अब तक पूछा गया था, लेकिन ऑनलाइन हुआ तो SDSC में भी मैथ आ गया, ठीक है ना। SDSC में कभी भी पूछा नहीं गया था अभी तक अ, अ, 2022 से पहले, लेकिन ऑनलाइन हुआ तो आ गया। IPRC में भी अभी तक 2022 तक मैथ नहीं पूछा गया है, लेकिन हमेशा आप जो चीज़ नहीं पूछा गया और बाकी सेंटर में पूछे जाते हैं, पैटर्न चेंज होता है, तो आप वो भी करके जाओ, ठीक है। तो मैं सजेस्ट करूँगा कि ये समझ के जाओ कि मैथ भी आएगा, ठीक है। तो मैथ को आप स्किप नहीं कर सकते हो, 80 क्वेश्चन में वो भी, ठीक है। हाँ, कट ऑफ का वीडियो मैं कल परसों तक अपलोड करूँगा, एक बार मैं सभी के कट ऑफ का एक साथ एनालिसिस करूँगा। चलो अब मैं Electronics का तो सिलेबस मैंने आपको बता दिया, ये पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, और सैटेलाइट बैच रिकॉर्डेड बैच है Electronics के लिए, ठीक है, तो वो आप ज्वाइन कर सकते हो। टेस्ट सीरीज जो है आप, आपके जो टेस्ट सीरीज होंगे वो कुछ टाइम बाद अभी लॉन्च होंगे, अभी टेस्ट सीरीज के कंटेंट पे काम चल रहा है, ठीक है। क्लासेस आपके 7 अप्रैल से स्टार्ट हो गई हैं, ठीक है। चलो अब मैं सेशन को यहीं पे एंड कर रहा हूँ। सो बाय एवरीवन, होप करता हूँ आपको सारा चीज़ क्लियर हो गया होगा। और हाँ, वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना, ठीक है ना। सारा चीज़ एक ही वीडियो में आपको बताया है हर एक चीज़, तो जाते जाते लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। So good night everyone.